सेवा भाफ से आज कल कोई सेवा नहीं करता इसके लिए उन्हें कुछ न कुछ कमाई का जरिया तो चाहिए ही ये कहना है लाइन्स क्लब के जिनाचेयर परसन लबीन गुपता का देखिए सेवादारों को किस तरह का लाब दिलाता है लाइन्स क्लब जहासी के मेडिकल कॉलिज के मरीजों और उनके तीमारदारों को सरदी में रात बिताने के लिए निशुल क कमबल प्रदान करने के लिए लाइन्स क्लब जहासे सिटी की तरब से भवन बनवाया गया था कुछ साल पहले मेडिकल में आने वाले मरीजों को फ्री रात भर के लिए कंबल देने के लिए मेडिकल प्रशासन ने अनुमती दी थी इसके बाद बिना मेडिकल प्रशासन की अनुमती के यहां एक कैंटीन का निर्माण करा दिया गया जहां खाने पीने की वस्तों को बेचा जाने लगा इतना ही नहीं नियमों को ताप पर रख कर कैंटीन में घरेलू सिलेंडर का इस्तिमाल धडले से किया जा रहा था इस अवेट कैंटीन की सूचना CMS हरिश्चंदर को मिली तो तुरंत अवेट तरीके से चलने वाली कैंटीन को बंद करा दिया गया जब इस बारे में हमने Lines Club के जिला चेयर परसन नवीन गुपता से बात की जो इसमें हम लोगों को सेवाएं दे रहे हैं इसका हम कोई पेमेंड नहीं करते हैं तो इनका रोजगार इनको रोजी निकालने के लिए इनको एक सुग्दा दी गई है जिससे कि ये Self Producted Club से प्रोजेक्ट चलता रहे जिससे कहीं कोई ये अवरोज ना आये कि सेलरी नहीं मिली आदमी भाग गए और अब हम सेवा नहीं कर पा रहे हैं तो ये निरंतर सेवा करने के लिए ये ज़रूरी है कि जहां जो सेवा कर रहा है उसको कुछ मिलता रहे तभी सेवा संभवाएं एक जिमेदार संस्था के पदादिकारी की बात से ये सपस्ठ हो गया कि कैंटिन उनकी अनुमती से चल रही थी उन्होंने जो बात कही वो भी उनके अनुसार सही हो सकती है लेगिन अगर नियमों की बात करें तो ये कैंटिन पूर तहा अवैद थी कम से कम एक जिम्मेदार संस्था को इस तरह के कारें से बचना चाहिए जो उनकी साख को नुक्सान पहुचाए क्योंकि लाइन्स क्लब एक बड़ी सामाजिक संस्था है जो आम जन को काफी मदद पहुचाती है निउस बुंदिल खंड के लिए जहासी से मनीश अली के साथ जितेंदर अहिरवार की रिपोर्ट